अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं Huzaifa Rafi, आपका टीचर केमिस्ट्री का, और हम डिस्कस कर रहे हैं 10th class federal board chemistry. आज जो हमारे पास टॉपिक है वो रिव्यू क्वेश्चन MCQs हैं, उन्हें देखते हैं और हल करते हैं और विद रीज़न उसकी हम सोल्यूशन तलाश करते हैं। The natural occurring metallic component are called as minerals, क्योंकि uh, हमारे पास जो गैंग पार्ट सॉरी uh, जो और होता है उसके अंदर जो है वो रीज़नेबल अमाउंट मौजूद होती है। तो फर्स्ट का ऑप्शन हमारे पास सी होगा। और uh, <clears throat> हमारे पास नेक्स्ट है the separation of mineral from gangue is called concentration, which of this method is use. तो फ्लोटेशन प्रोसेस, मतलब फ्रॉथ फ्लोटेशन प्रोसेस, तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। इसके बाद हमारे पास थर्ड एमसीक्यू है, which one of the following step is not use in the extraction process of metal. Extraction में, सेपरेशन में फ्लोटेशन यूज होता है, एक्सट्रैक्शन में नहीं, ठीक है, तो इसलिए इसका भी सी ऑप्शन होगा हमारे पास। नेक्स्ट हमारे पास in electrolytic refining of copper dash is used as anode impure copper, तो बी ऑप्शन आपके पास होगा जी इसका correct option. Which one of the following is not a raw material for the manufacturing of soda ash? Carbon monoxide. Carbon monoxide जो है वो बी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा क्योंकि वो इस्तेमाल नहीं होती, बाकी इस्तेमाल होते हैं। नॉट अ रॉ मटेरियल वो नहीं है, बाकी हैं। Mixture of copper C U two S and F E S is called matte, it is produce is one of the metallurgical operation, तो ये आपके पास आएगा रोस्टिंग, बी ऑप्शन। नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन नंबर सिक्स के बाद सेवन है आपके पास chemical formula of slaked lime, C option C A O H over two, calcium hydroxide इसका नाम है। नेक्स्ट आपके calcination is a process which sodium hydroxide hydrogen carbonate is heated to get sodium carbonate which is not obtained in this process, CO. Carbon monoxide का यहाँ पे कोई रोल नहीं है। Percentage of nitrogen in urea is 46.6%, ये पहले ही बात हुई थी, तो इसका डी ऑप्शन है। ये इंपॉर्टेंट एमसीक्यू तो बोर्ड में है। What happen when ammonium carbonate is distilled with steam, urea solution is prepared, तो डी ऑप्शन इसका हमारे पास करेक्ट होगा। तो जी बच्चे ये थे हमारे इस चैप्टर के MCQs. तो अब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा, नेक्स्ट वीडियो में हम इंशाल्लाह शॉर्ट क्वेश्चंस और लॉन्ग क्वेश्चन दोनों को ही डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।